Hello friends, welcome to e learning classes. दोस्तों, आज तारीख है 16 जून। 16 जून के current affairs लेकर मैं आप सभी के सामने आया हूँ। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो सकते हैं 16 जून के, सभी डिस्कस करेंगे और इनसे रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो भी डिस्कस करेंगे। जितने भी दोस्त हैं सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो। शुरुआत करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है दोस्तों आज का, मदर डेयरी की शाखा सफल ने ताज़ा फल और सब्जियों की होम डिलीवरी के लिए किस कंपनी के साथ साझेदारी की है? तो देखो, पहला क्वेश्चन है और इस पहले क्वेश्चन का दोस्तों आंसर है सी, जोमेटो के साथ। देखो, मदर डेयरी की एक ब्रांचेज है जिसका नाम क्या है, सफल, और इसने ताज़ा फल और सब्जियों की होम डिलीवरी के लिए जोमेटो के साथ साझेदारी की है। लेकिन देखोगे ये जो डिलीवरी होनी है ताज़ा फल और सब्जियों की, ये दिल्ली और एनसीआर वाले ही कुछ स्थानों पर होगी, चुने हुए पर, जिसमें लगभग 11 स्थानों को अभी शुरुआत में चुना गया है। ठीक है, एक तो ये बात याद रखनी है इसमें। दूसरी बात जोमेटो की करें तो जोमेटो की स्थापना 2008 में हुई थी दोस्तों। इसके अलावा जोमेटो का हेडक्वार्टर है गुरुग्राम में। कहाँ पर है? गुरुग्राम में है, ये भी याद रखना है। और जोमेटो के जो फाउंडर हैं उनका नाम है दीपेंद्र गोयल और पंकज चड्डा। दीपेंद्र गोयल और पंकज चड्डा। पहले क्वेश्चन से इतनी इंफॉर्मेशन आपको याद रखनी है। क्वेश्चन नंबर टू है, स्वास्थ्य देखभाल आपूर्ति अपडेट प्रदान करने के लिए किस पोर्टल की शुरुआत की गई है? तो देखो, स्वास्थ्य देखभाल और आपूर्ति अपडेट के लिए जो पोर्टल बनाया है दोस्तों उसका नाम है आरोग्य पथ। कौन सा बनाया है? आरोग्य पथ ये पोर्टल बनाया है। इसका उद्देश्य वर्तमान और नवीनतम जितने भी स्वास्थ्य और देखभाल वाली आपूर्ति वाली चीज़ें हैं उनके बारे में जागरूक करना होगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को याद रखना है कि स्वास्थ्य देखभाल और आपूर्ति अपडेट के लिए जो पोर्टल लॉन्च किया है उसका नाम है Arogya Path. Question number third है, एशियाई चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाली गोमती मारीमुथु पर कितने वर्ष का प्रतिबंध लगा दिया है? तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा और इसका आंसर है दोस्तों डी, चार वर्ष का प्रतिबंध लगा दिया गया है दोस्तों। ये एशिया में, एशियाई चैंपियनशिप में रनिंग में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है और इन पर जो प्रतिबंध लगाया गया है वो लगा है एनाबॉलिक स्टेरॉयड। मैं लिख देता हूँ यहाँ पर एनाबॉलिक, एनाबॉलिक स्टेरॉयड एट्रोलॉन, ठीक है ना, नेट्रोलॉन, एनाबॉलिक स्टेरॉयड नेट्रॉन के इस्तेमाल में ये पॉजिटिव पाई गई थी। इकतीस वर्षीय हैं, इंपॉर्टेंट रहेगा इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन है। देखोगे ये है गोमती मारीमुथु, तो इनसे क्वेश्चन आ सकता है पेपर में कि किस पर प्रतिबंध लगाया गया है, ये एथलीट हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखोगे नेक्स्ट है, 16 जून को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो दोस्तों 16 जून को पूरे विश्व के अंदर मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय अफ्रीकन बाल दिवस। अंतर्राष्ट्रीय अफ्रीकन बाल दिवस ऑप्शन नंबर बी है, ये 16 जून को पूरे विश्व में मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है दोस्तों पाँच, इंटेक के मुताबिक भारत के किस राज्य की महानदी में 500 वर्ष पुराना 6 फीट डूबा हुआ, सॉरी 60 फीट डूबा हुआ मंदिर मिला है? देखो 500 वर्ष पुराना है, 60 फीट डूबा हुआ मंदिर मिला है, महानदी में मिला है, इसका स्टेट पूछा है, आंसर होगा उड़ीसा। उड़ीसा के अंदर ये मंदिर मिला है, 60 फीट डूबा हुआ है, 500 वर्ष पुराना है। और ये यहाँ पर इंटेक जो आया है दोस्तों, इस इंटेक की फुल फॉर्म भी मैं बता देता हूँ आपको। इसकी फुल फॉर्म है Indian National Trust for Art and Culture Heritage. Repeat करूंगा मैं, Indian National Trust for Art and Culture Heritage, ठीक है। दूसरी बात उड़ीसा की है, उड़ीसा के सीएम है नवीन पटनायक। कौन है दोस्तों? नवीन पटनायक यहाँ के सीएम है, इनके बारे में याद रखना। और यहाँ के जो गवर्नर हैं उनका नाम है गणेशी लाल। क्या नाम है? गणेशी लाल यहाँ के सीएम है। क्वेश्चन नंबर देखोगे छः है, इसरो ने हाल ही में घोषणा की है कि भारत अंतरिक्ष में अपना स्पेस सेंटर कब तक स्थापित करेगा। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और पेपर में किसी ना किसी पेपर में देखने को मिलेगा। इस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों डी, 2030 तक भारत अंतरिक्ष में अपना स्पेस सेंटर स्थापित कर लेगा। ये बात किसने बोली है दोस्तों? ये बात बोली है इसरो ने। कितने बोली है? इसरो ने। तो यहाँ पर इसरो की बात कर लें, सबसे पहले इसरो की फुल फॉर्म क्या है? Indian space, space research organisation. Indian space research organisation. इसकी स्थापना कब हुई थी? 1969 में, ठीक है, 1969 में। इसके संस्थापक कौन है? विक्रम साराभाई। कौन है? विक्रम साराभाई। इसका हेडक्वार्टर कई बार पूछा है, तो इसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में। कहाँ पर है? बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर है। इस टाइम पर इसके हेड कौन है? तो इसके हेड है के सिवन। तो इसरो से रिलेटेड इतनी इंफॉर्मेशन है आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़े, क्वेश्चन नंबर सात है, अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने हाल ही में पहली बार किस महिला को स्पेस फ़्लाइट प्रोग्राम का प्रमुख नियुक्त किया है? ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। पहली बार नासा ने स्पेस फ़्लाइट प्रोग्राम का किसी महिला को नियुक्त किया है और इनका नाम है कैथी ल्यूडर्स। देखो क्या नाम है, Kathy Lueders, option number C इसका आंसर है। ये किसने किया है दोस्तों? इनको नासा ने किया है। किसने किया है? नासा ने किया है। तो नासा की फुल फॉर्म देख लें यहाँ पर। नासा की फुल फॉर्म है the National Aeronautics and Space Administration. Repeat करूंगा, the National Aeronautics and Space Administration इसकी फुल फॉर्म है। नासा की स्थापना 1958 को हुई थी। नासा का हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है। कहाँ पर है? वॉशिंगटन डीसी में है। इसके इस टाइम पर जो हेड हैं उनका नाम है जिम ब्रेडिस्टाइन। जिम ब्रेडिस्टाइन इसके इस टाइम पर हेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है दोस्तों, इंफ्रास्ट्रक्चर क्षेत्र से जुड़ी किस संगठन ने खुद को पूरी तरीके से डिजिटल कर लिया है? इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़ा हुआ कौन सा क्षेत्र है जिसने अपने आप को डिजिटल मतलब ऑनलाइन हर एक काम होगा? इसका आंसर होगा दोस्तों एन एच ए आई मतलब नहाई। क्या है इसकी full form? N H A I, नहाई इसकी फुल फॉर्म देखोगे इसकी फुल फॉर्म होती है National Highway Authority of India. National Highway Authority of India जो आता है वो रोड एंड ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है। रोड एंड ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री जो है ये नितिन गडकरी के पास है, इतनी बात याद रखना। इसकी स्थापना हुई थी 1988 में, इसकी स्थापना हुई थी। न्यू दिल्ली के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। इस टाइम पर जो एजेंसी एग्जीक्यूटिव हैं उनका नाम है संजीव रंजन। क्या नाम है? संजीव रंजन। ठीक है, इतनी बात आपको याद रखनी है नहाई से, और इसका आंसर भी याद रखना है कि ये सबसे पहला है जिसने इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में अपने आप को डिजिटल बना लिया है। क्वेश्चन नंबर नौ है, किस केंद्र शासित प्रदेश में नई मीडिया नीति बनाई है जिसका विरोध वहां के पत्रकार कर रहे हैं? इसका आंसर है दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू कश्मीर के अंदर एक नई मीडिया नीति बनाई गई है जिसके तहत क्या होगा, सरकारी विज्ञापन देने से पहले अखबारों के संपादक, प्रकाशक और उससे रिलेटेड जो भी अखबार से रिलेटेड जो विज्ञापन ले रहा है उसकी पृष्ठभूमि की जांच होगी। और इस नीति के तहत आ, किसी पर भी जो पत्रकार है उस पर देशद्रोही, दोषी या किसी जुर्म में कोई भी मुकदमा लगाया जा सकता है। तो इस इसी का विरोध हो रहा है और कहा जा रहा है कि हमारी स्वतंत्रता छीनी जा रही है, पत्रकारिता की स्वतंत्रता को छीना जा रहा है। जम्मू कश्मीर की बात करें, 31 अक्टूबर 2019 को ये केंद्र शासित प्रदेश बना था। इस टाइम पर इसके उपराज्यपाल हैं गिरीश चंद्र मुर्मू, और जब ये बना था उस टाइम पर राज्यपाल कौन थे?
सत्यपाल मलिक, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दस है दोस्तों आज का, हाल ही में किस राज्य सरकार ने निवेश के लिए एक नोडल एजेंसी की स्थापना की है? तो इसका आंसर होगा दोस्तों Uttar Pradesh, option number C. Uttar Pradesh ने एक नोडल एजेंसी बनाई है, जितने भी इन्वेस्टर हैं इन्वेस्ट करने वाले, उनको पंद्रह दिन के अंदर पूरे के पूरी चीज़ें कंप्लीट करनी होंगी। तो उत्तर प्रदेश सरकार ने बनाई है। सीएम कौन है? योगी आदित्यनाथ। और यहाँ की गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। तो आनंदीबेन पटेल यहाँ की गवर्नर हैं, योगी आदित्यनाथ सीएम हैं, राजधानी लखनऊ है, हाई कोर्ट इलाहाबाद में है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर आते हैं दोस्तों, किस राज्य ने अपने पर्यावरण मंत्रालय का नाम बदल दिया है? तो देखोगे महाराष्ट्र ने अपने पर्यावरण मंत्रालय का नाम बदल दिया है। इसका आंसर है डी, महाराष्ट्र। और इसका नाम बदल के इसने पर्यावरण और जलवायु मंत्रालय रख दिया है, पर्यावरण और जलवायु मंत्रालय रख दिया है, ठीक है। इसका पहले नाम क्या था? पर्यावरण मंत्रालय था। अब देखोगे यहाँ पर बात की जाए महाराष्ट्र की, तो महाराष्ट्र के सीएम हैं उद्धव ठाकरे और यहाँ के गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी। कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। और उद्धव ठाकरे कौन है? यहाँ के सीएम है। मुंबई यहाँ की राजधानी है। सबसे ज़्यादा कोरोना वायरस के केसेस भी मुंबई में है, वुहान शहर को पीछे छोड़ दिया है। क्वेश्चन नंबर बारह है दोस्तों, हाल ही में किस पूर्व क्रिकेटर का कोरोना वायरस पॉजिटिव आया है? और इस बारहवें क्वेश्चन का आंसर है ए, शाहिद अफरीदी का कोरोना वायरस टेस्ट पॉजिटिव आया है और ये जानकारी खुद इन्होंने अपने ट्विटर पर दी है। देखो पाकिस्तान के हैं शाहिद अफरीदी क्रिकेटर, सभी लोग जानते होंगे। पाकिस्तान के पीएम हैं इमरान खान, तहरीक इंसाफ पार्टी से हैं, राष्ट्रपति हैं मोहम्मद आरिफ, राजधानी है इस्लामाबाद, करेंसी है पाकिस्तानी रुपया, सबसे लंबी नदी है सिंधु नदी पाकिस्तान की। क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर आते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तेरह है, ये शाहिद अफरीदी हैं, सभी लोग जानते हैं उनके बारे में, कोई नई बात नहीं है। क्वेश्चन नंबर तेरह, हाल ही में एचडीएफसी bank के कार्यकारी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? क्वेश्चन नंबर तेरह ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा और इसका आंसर होगा दोस्तों सी, कैजाद भरूचा को एचडीएफसी का कार्यकारी निदेशक बनाया गया है। सबसे पहले एचडीएफसी की फुल फॉर्म जान लेते हैं। एचडीएफसी की फुल फॉर्म होती है दोस्तों house development finance corporation. House development finance corporation इसकी फुल फॉर्म होती है। उन्नीस सौ चौरानवे, नाइनटीन नाइंटी फोर में इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। लगभग सभी जितने भी लगभग कह रहा हूँ मैं bank है उनका हेडक्वार्टर मुंबई में ही है। इसके जो प्रबंधक निदेशक हैं उनका नाम है आदित्य पुरी, कई बारी मैं बता भी चुका हूँ इसके बारे में। क्वेश्चन नंबर चौदह पर आते हैं दोस्तों। ये है कैजाद भरूच जिनको कार्यकारी निदेशक एचडीएफसी का बनाया गया है। ओके, क्वेश्चन नंबर चौदह है, हाल ही में उच्च वृद्धि ओवरहेड इक्विपमेंट क्षेत्र में पहली बार डबल स्टेक कंटेनर ट्रेन सफलतापूर्वक चलाकर किस देश ने इतिहास रचा है?
तो देखोगे इसका आंसर दोस्तों अपना देश है भारत, ऑप्शन नंबर बी। ये पहली बार ऐसा हुआ है कि डबल डेकर जो ट्रेन चलाई गई है, देखो ऐसा नहीं है कि डबल डेकर ट्रेन नहीं है, जितनी भी सवारी वाली ट्रेन है सब डबल डेकर है, लेकिन जो मालगाड़ी है दोस्तों ये डबल डेकर नहीं है। अब पहली बार ऐसा हुआ है कि मालगाड़ी को डबल डेकर बनाया गया है। जैसे मान लो ये मालगाड़ी है, यहाँ पर डब्बे लगे हुए हैं, ये वाले डब्बे हैं, तो इनके ऊपर भी ऐसे करके और डब्बे लगा दिए गए हैं। जैसे आपने बस देखा होगा, ट्रेन देखी होंगी, सीट के ऊपर सीट होती है, इसी तरीके से यहाँ पर मालगाड़ी में आपने सिंगल डब्बे ही देखे होंगे, अब डब्बे के ऊपर डब्बा होगा, इसी को बोला गया है डबल स्टैक कंटेनर चलाया गया भारत में सबसे पहली बार। तो इंपॉर्टेंट रहेगा क्वेश्चन, याद रख लेना, पेपर में आ सकता है। लास्ट क्वेश्चन है आज की वीडियो का, हाल ही में तमिलनाडु सरकार ने कोयम्बटूर शहर का नाम बदलकर क्या रखा है? तो कोयम्बटूर शहर का नाम बदल दिया है और इसका ऑप्शन है सी, कोयम्पुथुर नगर, ठीक है, कोयम्पुथुर नगर। देखो ये सब नाम इसने अटपटे से रख दिए हैं, ठीक है ना। तो एक, एक हजार अट्ठारह शहरों के नाम बदले हैं अभी किसने? तमिलनाडु ने। संख्या याद रखना, पेपर में लग रहा है ये आ सकता है पेपर में क्वेश्चन। एक हजार अठारह शहरों के नाम बदले हैं तमिलनाडु ने। जिन नामों में इंग्लिश का नाम जुड़ा हुआ था, इंग्लिश का कुछ वर्ड था, ऐसा लग रहा था लेने में अंग्रेजी वर्ड है, वो सब बदल दिए हैं, हटा के अपना ही उसने तमिल भाषा में ये सब नाम कर दिए हैं। तो तमिलनाडु की बात कर लें थोड़ी सी, तमिलनाडु के सीएम है के पलानीस्वामी और यहाँ के गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित, राजधानी चेन्नई है। ओके दोस्तों, आज का टुडे क्वेश्चन है जिसका कमेंट बॉक्स में आपको आंसर देना है। हाल ही में इंटरनेशनल एल्बिनिज्म डे कब मनाया गया है? कल ही मैंने शायद ये बताया होगा आपके लिए, इसका आंसर सभी को कमेंट में करना है। चलो दोस्तों, यहीं से मैं आपसे विदा लेता हूँ। सभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को शेयर कर दिया करो, ठीक है। चलो tata, bye bye and take care.